Hello guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. So फिर से सॉरी, वीडियो अपलोड करने में थोड़ा डिले हो गया। uh, उसका रीज़न ये है कि हम Deep Learning प्लेलिस्ट में जो अगला वीडियो है uh, वो Backpropagation है, मैं उसके ऊपर काम कर रहा था। एंड uh, जैसा कि आपको शायद ऑलरेडी पता होगा कि Deep Learning में Backpropagation is one of the most important topics, और ये एक ऐसा टॉपिक था जिसको मैं लाइक बहुत अच्छे से पढ़ाना चाहता हूँ और एकदम फ्लॉलेसली वो कंटेंट मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तो दैट इज़ वाई उस कंटेंट को क्रिएट करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। I hope you can understand, ठीक है। सो, अब हुआ क्या कि uh, मैंने काफ़ी दिनों का रिसर्च उसमें डाला और फिर वीडियो को मैंने शूट किया और वीडियो जो है वो थोड़ा बड़ा बन गया, अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है, कुछ चीज़ें बची हुई हैं। सो, मैंने क्या डिसाइड किया कि मैं Backpropagation का जो हमारा टॉपिक है उसको तीन पार्ट्स में आ, आपके सामने लेकर आऊँगा, ठीक है। सो Backpropagation के ऊपर तीन वीडियोस आएंगे। ये पहला वीडियो है, मैं इन तीनों वीडियोस का आपको स्ट्रक्चर बताता हूँ। सो, मैंने डिसाइड किया है कि मैं व्हाट, हाउ एंड वाई के फॉर्मेट में आपके सामने आ, ये टॉपिक रखूँगा। सो आई पर्सनली फील कि अगर आपको कोई भी चीज़ समझनी है तो अगर आप उसके बारे में सारा व्हाट, हाउ और वाई समझ लो तो आपको वो टॉपिक समझ में आ जाएगा। तो मैं सेम फॉर्मेट यूज़ करूँगा Backpropagation समझाने के लिए। आज का जो वीडियो होगा इसको मैं द व्हाट बुलाऊंगा। सो आज के वीडियो में आप क्या करोगे, आप आज के वीडियो को देख के समझोगे कि Backpropagation होता क्या है, ठीक है। तो मैं आपको बेसिक एल्गोरिदम समझाऊंगा, मैं आपको थोड़ा बहुत मैथ्स करके दिखाऊंगा, जिससे आपको एक समझ आएगा, आपके दिमाग में एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा कि Backpropagation किसे कहते हैं, ठीक है, और वो कैसे काम करता है। उसके बाद सेकेंड जो वीडियो होगा इस सीरीज़ का, उसमें हम द हाउ बोल के मैं उस वीडियो को बनाऊंगा। द हाउ वाले में मैं दो डेटा सेट्स लूंगा, एक रिग्रेशन डेटा सेट और एक क्लासिफिकेशन डेटा सेट, और मैं आपके सामने स्क्रैच से सारा का सारा मैथ्स निकालूंगा, आ, सारे के सारे एक्सप्रेशन सॉल्व करूंगा और फिर वो जो भी मैथ्स बनेगा उसको मैं कोड में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा। तो सेकेंड वाला part would be the how part, ठीक है। फिर जो थर्ड पार्ट होगा वो होगा the why part. So what और हाउ से जो भी डाउट्स निकल के आएंगे कि ऐसा क्यों हुआ या फिर ये चीज़ ऐसे क्यों काम कर रही है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग आंसर करेंगे थर्ड पार्ट में, which would be the why part, ठीक है। तो आई होप आप समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। अब हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे हमारा goal is to understand what is Backpropagation, ठीक है। So let's start the video. तो चलो गाइस, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं ऑफिशियल डेफिनेशन से। अगर आप गूगल करोगे Backpropagation तो आपको ये डेफिनेशन दिखाई देगा या फिर इसी टाइप का कोई डेफिनेशन दिखाई देगा जहाँ पे लिखा होगा Backpropagation short for backward propagation of errors is an algorithm for supervised learning of artificial neural networks using gradient descent. Given an artificial neural network and an error function, the method calculates the gradient of the error function with respect to the neural network's weight. ठीक है, अब आई नो ये डेफिनेशन पहली बार पढ़ के अगर आप एक बिगिनर हो तो थोड़ा सा डर लगता है कि क्या-क्या कॉम्प्लेक्स चीज़ें लिखी हुई हैं। तो हम एक काम करेंगे, हम इस पूरी चीज़ को सिंप्लीफाई करेंगे। ठीक है, सो अगर आप मुझसे पूछो कि भाई Backpropagation क्या होता है, तो मेरे पास एक सिंपल सा आंसर है। मैं सीधे-सीधे आपको बोलूँगा, it is an algorithm which is used to train neural networks. That's it. For me this is the definition. Backpropagation एक एल्गोरिदम है जिसको यूज करके आप सिंपल NeuralNetworks को, फॉर दैट मैटर कुछ कॉम्प्लेक्स NeuralNetworks को भी ट्रेन करते हो। ठीक है, अब आपके दिमाग में सवाल आ सकता है कि भाई ट्रेनिंग क्या होता है, what is training a neural network. एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो हम एक डेटा सेट के ऊपर काम कर रहे हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स का सी जी पी ए है, उनके आई क्यू का वैल्यू है और उससे हमें प्रिडिक्ट करना है कि उनका पैकेज कितने लैक्स पर एनम का लगेगा। ठीक है, अब ये डेटा कुछ ऐसा दिखाई देता है। मैं कुछ एग्जाम्पल रोज़ यहाँ पे डाल रहा हूँ। सो मान लो ये स्टूडेंट है, इसका सी जी पी ए 8 है, इसका आई क्यू 80 है और इसका पैकेज लगा 8 लाख का। ये 7 का सी जी पी ए है, 70 का आई क्यू है, इसका पैकेज लगा 7 लाख का। ठीक है, अब मैंने क्या किया, मुझे इस प्रिडिक्शन प्रॉब्लम को, सिंस ये एक रिग्रेशन प्रॉब्लम है, इसको सॉल्व करने के लिए मैंने एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर बनाया। This is the neural network architecture. बहुत ही simple neural network, uh, neural network architecture है। यहाँ पे 3 परसेप्ट्रॉन्स हैं या 3 न्यूरॉन्स हैं। यहाँ से आप सी जी पी ए का वैल्यू दोगे, यहाँ से आप आई क्यू का वैल्यू दोगे और यहाँ पे आपको आपका प्रिडिक्शन मिलेगा। ठीक है, अब होता क्या है कि न्यूरल नेटवर्क में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है वेट्स और दूसरा होता है बायस। सो ये जो आपको एजेस दिख रहे हैं ये आपके वेट्स हैं और यहाँ पे आपका बायस होता है। ठीक है, तो जब मैं बोल रहा हूँ कि मुझे ट्रेन करना है मेरे न्यूरल नेटवर्क को, तो मैं actually in weights and biases का करेक्ट वैल्यू फाइंड करना चाहता हूँ इस डेटा के हिसाब से। तो अगर अब मैं वापस आऊँ तो डेफिनेशन का मतलब ये हुआ कि Backpropagation एक एल्गोरिदम है जो NeuralNetworks को ट्रेन करता है, या फिर सिंपल वर्ड्स में बोला जाए तो फॉर अ गिवन डेटा वो वेट्स और बायसेस का वैल्यू फाइंड आउट करता है, सबसे ऑप्टिमम वैल्यू जिसके लिए आपका न्यूरल नेटवर्क सबसे बढ़िया प्रिडिक्शन देगा इस डेटा के ऊपर। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, अब सवाल आता है कैसे, हाउ।
कैसे एग्जैक्टली आप इन वेट्स और इन बायसेस का सही वैल्यू निकालोगे, वही हमें समझना है इस पूरे वीडियो में। अब गाइज आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात पहले से बताना चाहता हूँ कि आपको Backpropagation अगर अच्छे से समझना है तो दो टॉपिक्स आपको पहले से आने चाहिए। पहला टॉपिक है Gradient Descent, जो कि बेसिकली एक ऑप्टिमाइजेशन एल्गोरिदम है, और दूसरा टॉपिक है Forward Propagation. Forward Propagation क्या होता है? ये बेसिकली टेक्निक है जिसको यूज़ करके न्यूरल नेटवर्क प्रिडिक्शंस करते हैं। ये दोनों टॉपिक्स आपको अच्छे से आने चाहिए, तभी आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे जो आपको इस वीडियो में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों टॉपिक्स मैंने अपने चैनल पे कवर कर रखे हैं, इन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपका काम है कि अगर आपको लगता है कि इन दोनों में अभी आपको फुल कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, एक बार जाके ये दो वीडियोस देखना, उसके बाद ये वाला वीडियो देखो। ठीक है, ज़्यादा अच्छे से अप्रिशिएट कर पाओगे जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो चलो अब सीखते हैं कि Backpropagation काम कैसे करता है। हम Backpropagation का वर्किंग देख रहे हैं। अब Backpropagation जो होता है वो एक सीरीज ऑफ स्टेप्स फॉलो करता है। वेट्स और बायसेस का सही वैल्यू निकालने के लिए सीरीज ऑफ स्टेप्स फॉलो करता है। सो मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ी देर के लिए मैं ये जो मेरा डेटा है इसको यहाँ पे फिर से लिख रहा हूँ, आ, इस जगह पे I Q, C G P A और एल पी ए, यहाँ पे आ गया अस्सी, साठ, सत्तर, एक सौ बीस, आठ, नौ, पाँच, सात, तीन, पाँच, आठ, ग्यारह। ठीक है, ये मेरा डेटा है। फिलहाल इसमें चार स्टूडेंट्स का डेटा है, there are four students. Also I would do one more thing, आगे के डिस्कशन के लिए मैं एक बार ये न्यूरल नेटवर्क फिर से बना रहा हूँ बिकॉज काम आएगा। This is the neural network. Also ये भी कनेक्शन है, ये भी कनेक्शन है। यहाँ से आप आई क्यू भेज रहे हो, यहाँ से आप सी जी पी ए भेज रहे हो। ठीक है, अब मैं एक काम कर रहा हूँ, अ, हम लोग नोटेशन के हिसाब से इन वेट्स को लेबल कर दे रहे हैं। ये हो जाएगा डब्लू वन वन वन, ये हो जाएगा डब्लू वन वन टू, ये हो जाएगा डब्लू वन टू वन और ये हो जाएगा W one two two. Basically यहाँ पे सारे डब्लू वन वाले वेट्स हैं। ठीक है, इसका बायस हो जाएगा बी वन वन, इसका बायस हो जाएगा बी वन टू, ये वेट हो जाएगा डब्लू टू वन वन और ये हो जाएगा डब्लू टू टू वन, ये हो जाएगा बायस टू वन और यहाँ से आपको मिलेगा आपका वाई हैट। ठीक है, ये लेबलिंग करनी ज़रूरी थी ताकि हम आगे का काम कर पाएँ। ठीक है, चलो अब मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि होता क्या है। I will tell you the steps. So होता क्या है, स्टेप वन में you select a point और बेसिकली रो बोल सकते हो आप। यहाँ पर we select a student. So आप क्या करते हो, आप अपना पहला स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिया आपने, इस स्टूडेंट को आपने पकड़ा और आप क्या करते हो, इसके मार्क्स एज इन इसके सी जी पी ए और इसके आई क्यू को आप इस न्यूरल नेटवर्क में डालते हो। ऑल्सो इसके भी पहले आप बोल सकते हो स्टेप ज़ीरो होता है इनिशियलाइज वेट्स एंड बायसेस, ठीक है। तो अलग-अलग टाइप के इनिशियलाइजेशंस होते हैं, जैसे कुछ लोग क्या करते हैं कि वेट्स को और बायस को रैंडम वैल्यूज़ दे देते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि वेट्स को वन का वैल्यू दे देते हैं और बायस को ज़ीरो का वैल्यू दे देते हैं। तो there are different initialization techniques और उनके ऊपर भी डिपेंड करता है कि Backpropagation कितना एफिशिएंटली काम करेगा। बट आज के वीडियो के लिए हम सब कुछ सिंपल रखने वाले हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पर ये वाला इनिशियलाइजेशन टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ। सो जब Backpropagation स्टार्ट होगा, यहाँ पे जितने भी वेट्स हैं इन सब का वैल्यू वन होगा और जितने भी बायसेस हैं इनका वैल्यू ज़ीरो होगा। मैंने ये मान लिया, ठीक है। ऑल्सो एक चीज़ और मैं बताना भूल गया कि ये जितने भी नोड्स हैं इन सब के अंदर जो एक्टिवेशन फंक्शन मैंने चूज़ किया है वो है लीनियर। कहीं भी मैंने सिग्मॉइड यूज़ नहीं किया है। यहाँ भी लीनियर है, यहाँ भी लीनियर है और यहाँ तो लीनियर होगा ही बिकॉज ये रिग्रेशन प्रॉब्लम है। सो ये एक सेटअप आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखो <clears throat> हमने सबसे पहले वेट्स को इनिशियलाइज कर दिया, बायस को इनिशियलाइज कर दिया। अब आप अपने पहले स्टूडेंट को पकड़ते हो और उसके डेटा को आप यहाँ पे फीड करते हो इस जगह पे, ठीक है। और आपका काम क्या है, आपका जो इनिशियल वेट और बायस का वैल्यू है उनको यूज करके आप प्रिडिक्ट करते हो कि इस बच्चे का एलपीए कितना होगा। इसी स्टेप को आप Forward Propagation भी बोलते हो, ठीक है। सो होगा क्या, सिंपल डॉट प्रोडक्ट होगा। अगर आपने देखा होगा वो वीडियो Forward Propagation वाला तो आपको पता होगा ये पूरा मैट्रिक्स मैथ होगा और एंड में यहाँ पे आपके पास एक नंबर आएगा जो कि आपके न्यूरल नेटवर्क को लगेगा कि इस बच्चे का एलपीए होना चाहिए। सिंस शुरू में जो वेट्स हैं वो एकदम ही ऊटपटांग है तो ये नंबर कुछ भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। मान लो थोड़ी देर के लिए हमारा नंबर आया एटीन, एटीन एलपीए।
अब अगर आप देखो तो डेटा में एक्चुअली तो थ्री है, बट सिंस हमने गलत वेट्स के साथ स्टार्ट किया था, आउटपुट आया एटीन। आप एक्चुअली ये कैलकुलेशन करके देख भी सकते हो कि कितना आएगा, ठीक है, बट मैं नहीं कर रहा बिकॉज वीडियो फालतू में लंबा हो जाएगा। तो जो भी है, एक्चुअल डेटा में है तीन लाख, मेरा न्यूरल नेटवर्क बोलता है इसको अट्ठारह लाख मिलना चाहिए, राइट। तो मुझे क्लियरली पता है कि गलती हो रही है। अब अगर आप सोचो तो गलती क्यों हो रही है? गलती सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि आपके वेट्स और जो बायसेस हैं उनका वैल्यू अभी सही नहीं है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको किसी तरीके से अपना एरर को निकालना होगा और उस एरर के हिसाब से आपको इन वेट्स और बायसेस के वैल्यू को एडजस्ट करना होगा, ठीक है। तो आप स्टेप थ्री में क्या करते हो, you choose a loss function, you choose a loss function, ठीक है। सिंस ये रिग्रेशन प्रॉब्लम है, मैं यहाँ पे एमएसई यूज करूंगा। एमएसई क्या होता है? मीन स्क्वायर्ड एरर, जिसका फॉर्मूला ये होता है y माइनस वाई हैट का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, ये जो बच्चा है इसके लिए इसका लॉस कैलकुलेट करूंगा। इसका लॉस क्या हो जाएगा, थ्री माइनस एटीन का whole square, which is a big number, two twenty five आएगा शायद, ठीक है। तो ये मेरा एरर है, this is my error for this student. अब मुझे क्या करना है, इस एरर को यूज करके अपने न्यूरल नेटवर्क को समझाना है कि देखो भाई तुम गलती कर रहे हो, देखो कितनी गलती हो रही है, और आपको अब अपने वेट्स और बायसेस को एडजस्ट करना है बेस्ड ऑन दिस एरर, ठीक है। अब सोच के देखो ये पूरी चीज़ कैसे काम करेगी। यहाँ पे मेन, अ, जो चीज़ है Backpropagation का वो आता है, ध्यान से देखना। So I just erase this. If you think carefully, अगर आप ध्यान से सोचो तो आपको दिखाई देगा कि लॉस क्या है। Loss is basically y minus y hat का होल स्क्वायर। बेसिकली लॉस में दो कंपोनेंट्स हैं, एक वाई है और एक वाई हैट है, ठीक है। अब वाई क्या है, वाई है ये थ्री, डेटा का जो आउटपुट है, ठीक है, और वाई हैट क्या है, एटीन, जो आपके न्यूरल नेटवर्क का प्रेडिक्शन है। अब आपको लॉस को घटाना है, आपको अपना एरर रिड्यूस करना है, राइट। अब एरर दो चीज़ों से बना है, वाई और वाई हैट। क्या आप वाई को चेंज कर सकते हो? नहीं, आप वाई को चेंज नहीं कर सकते बिकॉज वो आपका ग्राउंड ट्रूथ है, वो आपका लेबल है, वो आपका डेटा में है। You can not change Y, you can only change Y hat. तो इट बेसिकली मीन्स अगर मुझे लॉस एज एन एरर को रिड्यूस करना है, I can change my y hat.
अब हो सकता है मुझे वाई हैट को बढ़ाना हो, हो सकता है मुझे वाई हैट को घटाना हो। जैसे इस केस में क्लियरली दिख रहा है कि मेरा वाई हैट 18 है, मुझे इसको घटाना है। ऐसा भी हो सकता था कि मेरा प्रिडिक्शन होता 1, इस केस में मुझे अपने वाई हैट को बढ़ाना होता। You are getting the idea, right? अब सवाल ये आता है कि वाई हैट को बढ़ाना या घटाना ये किस चीज़ पर डिपेंड करेगा, राइट? हमें वो समझना है। वाई हैट को बढ़ाना और घटाना, अगर आप इस न्यूरल नेटवर्क को देखो तो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि किस पे डिपेंड करता है। सो, अगर आप देखो तो Y hat is basically output from two one. इस नोड के आउटपुट को आप क्या बोलते हो? वाई हैट। और ये नोड का आउटपुट कैसे कैलकुलेट हुआ? अगर आप देखो ओ टू वन कैसे कैलकुलेट हो रहा है। ये जो न्यूरॉन है इसमें आपके पास पांच चीज़ें हैं। ये वेट है जो इस वाले नोड के आउटपुट से मल्टीप्लाई होगा, W two one one multiplied by O one one plus ये जो वेट है ये इसके आउटपुट से मल्टीप्लाई होगा, W two two one multiplied by O one two plus इसका खुद का बायस ऐड होगा बी टू वन। अब सिंस यहाँ पे कोई एक्टिवेशन फंक्शन नहीं है तो वो एक्टिवेशन फंक्शन नहीं हो रहा है, सिग्मा ऑफ जेड नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली अब मुझे दिखाई दे रहा है कि मुझे लॉस को मिनिमाइज करना था, जिसके लिए मुझे क्या करना है, मुझे मेरे वाई हैट को चेंज करना है। वाई हैट ही ओ टू वन है और ओ टू वन के ऊपर अगर आप फोकस करो तो वो पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। वो डब्ल्यू वन वन पे भी डिपेंड कर रहा है, ओ वन वन पे कर रहा है, डब्ल्यू टू वन पे कर रहा है, ओ वन टू पे कर रहा है और बी टू वन पे भी कर रहा है। सो अगर मैं चार्ट बनाना चाहूँ तो ध्यान से देखो, ये चार्ट आपको समझाएगा कि हो क्या रहा है। आपको एल को चेंज करना है, उसके लिए आपको वाई हैट, जिसको आप ओ टू वन भी बोल सकते हो, इसको चेंज करना है। अब ये चीज़ पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रही है, किस पे किस पे, O one one, O one two, W two one one, W two two one और बी टू वन। अब अगर आप इस बायस का बात करो, इस वेट का बात करो और इस वेट का बात करो, इनको तो आप बहुत ईजिली चेंज कर सकते हो, राइट। बट अगर आप ओ वन टू का बात करो और ओ वन वन का बात करो, बेसिकली इस वाले नोड का आउटपुट का बात करो और इसके आउटपुट का बात करो, तो अब ये खुद में कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। लेट्स टॉक अबाउट इसका आउटपुट ओ वन वन, ये कितनी चीज़ों पे डिपेंड करता है? ये फिर से पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। देखो मैं लिख के बताता हूँ, just give me one second, मैं लिख के बताता हूँ ये किस पे डिपेंड कर रहा है। जैसे ओ वन वन जो है ये डिपेंड कर रहा है आई क्यू के वैल्यू पे, ये डिपेंड कर रहा है सी जी पी ए के वैल्यू पे, ये डिपेंड कर रहा है इस वेट पे डब्ल्यू वन वन वन, और ये डिपेंड कर रहा है इस वेट पे डब्ल्यू वन टू वन। तो मैं ये लिख देता हूँ W one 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 W one two one, और फिर ये अपने खुद के बायस पे भी डिपेंड कर रहा है which is B two one, I am sorry, B one one होगा ये, just give me one second, B one one, ठीक है। सिमिलरली आप चाहो तो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो कि ओ वन टू किस पे डिपेंड कर रहा है, ये आपके लिए है, खुद सोचना। इसका आउटपुट किन चीज़ों पे डिपेंड करेगा, खुद के बायस पे, इस वेट पे, इस वेट पे, सी जी पी ए पे और आई क्यू पे। तो यू कैन सी ये कॉम्प्लेक्स हायरार्की है। सो, अगर मुझे लॉस को मिनिमाइज करना है उसके लिए मुझे इसको चेंज करना है, अगर मुझे इसको चेंज करना है तो मुझे इन पांचों चीज़ों को मैं चेंज कर सकता हूँ। उनमें से एक चीज़ और ये एक चीज़ खुद में कॉम्प्लेक्स चीज़ है जिनको बदलने के लिए आपको और पीछे जाना पड़ेगा और पीछे जाके चेंजेस करने पड़ेंगे। ऑब्वियसली आप सी जी पी और आई क्यू में चेंजेस नहीं कर सकते, ये डेटा है, बट आप बाकी के वेट्स में चेंजेस कर सकते हो, बायस में चेंजेस कर सकते हो। So the idea is very simple कि इस लॉस को घटाना इस चीज़ पर डिपेंड करेगा कि आप पीछे जाके इन वेट्स और बायसेस को किस तरीके से चेंज कर रहे हो। तो ये जो आप पीछे जा करके चीज़ों में चेंज कर रहे हो, इसीलिए इस एल्गोरिदम का नाम Backpropagation है, ठीक है, Backpropagation ऑफ एरर्स, क्योंकि आप इस एरर को पीछे की तरफ ले जा करके सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है। तो अब ध्यान से देखो, हमने एक लॉस फंक्शन चूज कर लिया है, हमने एक लॉस फंक्शन चूज कर लिया है, हमारा लॉस फंक्शन है एम एस ई। अब बस हमें क्या करना होगा, हमें फोर्थ स्टेप में अपने वेट्स एंड बायसेस को अपडेट करना होगा। और अपडेट आप किस चीज़ को यूज करके करोगे, Gradient Descent, Gradient Descent. और Gradient Descent बहुत सिंपल तरीके से अप्लाई होगा। आपको आपके जितने भी वेट्स हैं और जितने भी बायसेस हैं उनके ऊपर ये रूल लगाना होगा, weight new is equal to weight old minus learning rate times partial derivative of your loss function with respect to the weight. ये अपडेट रूल आप यूज करोगे to update your weights as well as bias. Bias के लिए भी मैं लिख देता हूँ, जितने भी बायस हैं वो इस तरीके से अपडेट होंगे।
This is the rule that you will follow. तो एक बार मैं समराइज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। बाय द वे अगर आप काउंट करो टोटल कितने वेट्स एंड बायसेस हैं, आ, यहाँ पर चार हैं, यहाँ पे दो हैं, तो टोटल वेट्स हैं छः, बायसेस हैं तीन, तो टोटल मिला के यहाँ पे नाइन ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं। तो आपको अब क्या करना है, मैं एक बार फिर से समराइज़ कर रहा हूँ ये पूरा का पूरा स्टेप कैसे काम करेगा। You would start with a random value और some value of your weights and biases. मैंने क्या वैल्यू लिया, वेट का वैल्यू वन, सारे बायसेस का वैल्यू ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, एक एक करके अपने स्टूडेंट्स को उठाऊंगा। मैंने अपने पहले स्टूडेंट को उठाया, उसके लिए प्रिडिक्शन किया Forward Propagation यूज़ करके, ठीक है। एक नंबर मिला, अब मैंने उसको लॉस फंक्शन में डाला और इस पॉइंट के लिए एरर कैलकुलेट किया, इस पॉइंट के लिए एरर कैलकुलेट किया। अब जैसे ही ये एरर कैलकुलेट हो गया, अब मुझे बस क्या करना है, पीछे जाना है अपने न्यूरल नेटवर्क में और एक एक करके हर लेयर में वेट्स और बायसेस को अपडेट करना है। और वो अपडेशन कैसे होगा, यूजिंग दिस फॉर्मूला। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ कि मान लो आपको एल में एल को मिनिमाइज करने के लिए ओ टू वन को चेंज करना था। ओ टू वन इन पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, तो आप सबसे पहले इस वेट को अपडेट करोगे। तो इस वेट को अपडेट करने का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, W two one one new would be W two one one का जो पुराना वैल्यू है minus learning rate del of L as in partial derivative of L with respect to this. This will be the formula. Similarly अगर मुझे इस वेट को अपडेट करना है तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा डब्ल्यू टू टू वन का new value would be W two two one का old value minus learning rate times partial derivative of loss with respect to W two two one. और सिमिलरली अगर मुझे इस बायस को अपडेट करना है तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा B two one new is equal to B two one old minus learning rate times partial derivative of L with respect to B two one. अब गेस व्हाट, अगर आप सिर्फ इस पे फोकस करो तो आपके पास ये वैल्यू ऑलरेडी है, इट इज़ वन, हमने स्टार्ट किया था वन से। मेरे पास एक लर्निंग रेट भी होगा, जनरली पॉइंट वन होता है। अब बस मुझे ये टर्म निकालना है, ये टर्म मेरे पास नहीं है। ये टर्म क्या है, यही वो टर्म है। Uh, this is basically the derivative of loss with respect to this particular weight. ये मुझे अब निकालना है, इसी के ऊपर अब सब कुछ है।
यही चीज़ मुझे निकालनी है। और अगर आप वापस उस डेफिनेशन पे जाओ, मैंने आपको जो वीडियो के शुरुआत में दिखाया था, एक बार अगर आप फिर से पढ़ो तो आपको समझ में आएगा। Given an artificial neural network and an error function, हमारा loss function is mean squared error, the method calculates the gradient partial derivative of the error function with respect to the neural network's weight. देखो हम यही कर रहे हैं, we are calculating the gradient of error function. देखो ग्रेडियंट किसको बोला जाता है? ग्रेडियंट पार्शियल डेरिवेटिव को बोला जाता है। पार्शियल डेरिवेटिव इज ग्रेडियंट, ठीक है। So we are calculating the gradient of the error function. हमारा जो लॉस फंक्शन है हम उसका डेरिवेटिव निकाल रहे हैं with respect to all the weights, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ रहा है। तो इन शॉर्ट मुझे क्या करना है, अब ये जो नाइन डेरिवेटिव्स हैं, ये जो नाइन डेरिवेटिव्स हैं यही मुझे कैलकुलेट करने हैं, क्योंकि बाकी चीज़ें मेरे पास हैं, इनिशियल वैल्यू है, मुझे बस ये डेरिवेटिव्स का अगर वैल्यू मिल जाएगा तो ये एल्गोरिदम कंप्लीट हो जाएगा और ये काम करने लगेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपने लॉस फंक्शन का डेरिवेटिव कैलकुलेट करोगे for each of your weights and biases. So guys, अब इस वीडियो में हमारा नेक्स्ट टारगेट है ये नाइन डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करना, ये नाइन डेरिवेटिव्स, ठीक है। हमारे सारे के सारे जो ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं उनके रिस्पेक्ट में लॉस फंक्शन का डेरिवेटिव हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो will start with the first set. हम सबसे पहले ये वाला निकालेंगे। ये बेसिकली ये तीनों वेट्स एंड बायसेस हैं। सो, देखो ये डेरिवेटिव तो निकल जाएगा, <laughs> इतना कुछ डिफिकल्ट काम नहीं है, बट मैं आपको एक इंट्यूशन देना चाहता हूँ कि हम डेरिवेटिव निकालने के पीछे क्यों पड़े हुए हैं, ठीक है। देखो समझने की बात यह है कि मुझे लॉस फंक्शन को मिनिमाइज करना है। लॉस फंक्शन डिपेंड कर रहा है वाई हैट के ऊपर, वाई हैट डिपेंड कर रहा है डब्ल्यू टू वन वन के ऊपर, इस वेट के ऊपर। तो फिर मैं ये क्यों निकाल रहा हूँ, ये क्यों निकाल रहा हूँ मैं, इस क्वांटिटी से मुझे क्या मिल रहा है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। देखो क्या मिल रहा है आपको, क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट प्रिंसिपल से समझना पड़ेगा कि डेरिवेटिव्स क्या होते हैं। देखो कभी भी आप dy by D x निकालते हो तो इसका क्या मतलब हुआ, y एक क्वांटिटी है, x भी एक क्वांटिटी है। आप ये पता करना चाहते हो कि जब x में एक छोटा सा चेंज आएगा तो उससे y में क्या चेंज आता है। सो अगर आप इसको प्लॉट करो x और y को, तो दैट इज़ वाई आप स्लोप निकालते हो उस क्वांटिटी का, क्योंकि आप पता करना चाह रहे हो कि जब आपने एक छोटा सा चेंज किया x में तो y में कितना चेंज आया। यही होता है डेरिवेटिव। ये शायद आपने मैथ्स में पढ़ा होगा। तो जब मुझे बोला जा रहा है कि ये निकालो derivative of L with respect to derivative of weight two one one, तो मुझसे क्या पूछा जा रहा है कि जब मैं इसमें थोड़े से चेंजेस कर रहा हूँ तो उससे इस क्वांटिटी में क्या चेंज आ रहा है, मुझे ये निकालना है। ये बात आई गेस आपको समझ में आ रही है।
बट अगर आप ये चेन समझो तो आपको दिखाई देगा कि जो डब्ल्यू टू वन वन है ये एक्चुअली डायरेक्टली रिलेटेड है ही नहीं लॉस से। मतलब इसमें किया हुआ चेंज डायरेक्टली यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, ये एक इनडायरेक्ट रिफ्लेक्शन है। मतलब ये होगा कि जब मैं डब्ल्यू टू वन वन में कुछ चेंज करूँगा तो उससे वाई हैट चेंज होगा, और जब मैं वाई हैट में थोड़ा सा चेंज आएगा तो उसकी वजह से एल में चेंज आएगा। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है कि आप डायरेक्टली ये निकाल नहीं सकते, आप डायरेक्टली ये निकाल नहीं सकते अनटिल आप पहले ये निकालो और फिर उसमें आप मल्टीप्लाई कर दो इसको। सो देखो मैं क्या निकाल रहा हूँ, मैं पहले निकाल रहा हूँ कि डब्ल्यू टू वन वन में चेंज करने से वाई में कितना चेंज आ रहा है, और फिर मैं निकाल रहा हूँ कि उस वाई में चेंज आने से एल में कितना चेंज आ रहा है। ठीक है, सो ये जो मैंने आपके सामने किया इसको बोला जाता है चेन रूल ऑफ डिफरेंशिएशन। ठीक है, सो ध्यान से सुनना, हम ये निकालना चाहते हैं कि इस वेट में चेंज करने से लॉस में कितना चेंज आ रहा है, और इसके लिए मैंने क्या किया, इसको ब्रेक डाउन कर दिया कि वेट के चेंज से वाई हैट में कितना आ रहा है और वाई हैट से लॉस में कितना आ रहा है। तो अब अगर हमें ये निकालना है, ये क्वांटिटी निकालनी है, तो उसके लिए हमें ये दोनों क्वांटिटीज़ निकालनी पड़ेंगी। ठीक है, तो चलो एक एक करके ये दोनों क्वांटिटीज़ निकालते हैं। पहले हम निकालेंगे ये क्वांटिटी। अब हमें ऑलरेडी पता है कि लॉस फंक्शन है y माइनस वाई हैट का होल स्क्वायर। मैं आई वाला नोटेशन यूज़ नहीं कर रहा हूँ, फालतू का कन्फ्यूजन होता है। जैसे ही आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे आपको मिलेगा two times y minus y hat, और फिर आप इंडिविजुअली डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपको आ जाएगा एक माइनस वन। तो इस क्वांटिटी का आउटपुट ये है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। अब हम ये निकालेंगे। अब अगर आप नोटिस करो, ये जो वाई हैट है यही आपका ओ टू वन है, और ओ टू वन को आप इस तरीके से लिख सकते हो। एक बार मैं लिख देता हूँ, आप इसको लिखोगे, ये जो आउटपुट है इस वाले नोड का O one one times W two one one plus इसका output O one two times W two two one plus इसका बायस।
B two one. अब ये डिफ्रेंसिएशन बहुत सिंपल है, ये वाला टर्म सिर्फ यहाँ पर है, बाकी सब ज़ीरो हो जाएगा और इसका आंसर आ जाएगा ओ वन वन। अब आपके पास ये दोनों चीज़ें आ गई, तो गोइंग बाय दिस लॉजिक आप लिख सकते हो del L by del W two one one would be equal to minus two times Y minus Y hat times O one one. हमने ये फर्स्ट चीज़ कैलकुलेट कर ली गाइस, दिस इज डन, ये वाला हो गया। अब हम सिमिलरली क्या करेंगे, ये वाली चीज़ कैलकुलेट करेंगे। अब इसमें भी अगर आप समझो तो बहुत सिंपल है, आपका लॉस डिपेंड कर रहा है वाई हैट पे, वाई हैट डिपेंड कर रहा है पांच चीज़ों पे, उसमें से एक चीज़ है डब्ल्यू टू टू वन। तो जब मैं ये निकालने जा रहा हूँ तो मैं एक्चुअली ये पूछ रहा हूँ कि इस वेट में एक छोटा सा चेंज करने पे लॉस पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो आपको पता है आप क्या करोगे, आप फिर से चेन रूल अप्लाई करोगे और आप लिखोगे del of L divided by del of W two one would be del of L del Y hat times del of Y hat times del of W two two one. अब अगर आप नोटिस करो तो ये वाला जो टर्म है ये ऊपर वाले में भी कॉमन था और ये यहाँ पर भी कॉमन है, इसका आंसर मुझे पता है। अब बस मुझे ये चीज़ निकालनी है। ये चीज़ कैसे निकलेगी, बहुत सिंपल है। ये हो जाएगा del of del W two two one और यहाँ पे आ जाएगा O one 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 O one two W two two one plus B two one. Basically यही वाला सेम चीज़ मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब ये वाला टर्म सिर्फ यहाँ पर है तो इसका आंसर आ जाएगा ओ वन टू। तो going by this logic I can write del of L del W two two one would be equal to minus two times Y minus Y hat O one two. ये रहा मेरा सेकेंड डेरिवेटिव। हमने ये वाला भी कैलकुलेट कर लिया, ये वाला। अब हमें निकालना है बी के लिए। बी के लिए फिर से समझो, ये सेम रूल अप्लाई होगा कि loss depends on Y hat, Y hat depends on B. तो फिर से आप लिखोगे सेम ही चीज़ आएगी। आई गेस अब आप पैटर्न नोटिस कर रहे हो। B two one is equal to del of L del of Y hat multiplied by del of Y hat del of B two one. ये वाली चीज़ फिर से सेम है, इसका आंसर हमें पता है, हमें सिर्फ ये कैलकुलेट करना है और ये कैलकुलेट करना बहुत ही ईजी है। सिर्फ ये आखिरी वाला टर्म है जिसमें बी टू वन आ रहा है और उसके साथ कुछ भी नहीं है, तो इसका आंसर आ जाएगा वन। और going by this logic ये हो जाएगा minus two times y minus y hat. और ये हो गया गाइस हमारा आगे का काम। हमने अब ये भी निकाल लिया, हमने ये भी निकाल लिया। अब आगे के डेरिवेटिव्स निकालने के पहले मैं आपका ध्यान इस तरफ थोड़ा अट्रैक्ट करना चाहूँगा कि ये जो हमने डेरिवेटिव्स का फॉर्मूला निकाला ये कितना सिंपल है। अगर आप देखो तो हम क्या कर रहे थे, अगर आप फ्लो पूरा याद है आपको तो हमने स्टार्ट किया था पहले स्टूडेंट से, हमने पहले स्टूडेंट के लिए इनिशियलाइज़ किया था, उसके बाद हमने पहले स्टूडेंट को पकड़ के उसका Forward Propagation यूज़ करके उसका प्रेडिक्शन निकाला था, लॉस कैलकुलेट किया था, और उसके बाद हम लोग वेट अपडेट करने आ गए थे। तो वेट अपडेट करने का अगर आप फॉर्मूला देखो तो क्या है फॉर्मूला, जैसे अगर आपको ये वाला वेट अपडेट करना है फॉर द फर्स्ट स्टूडेंट तो आपका फॉर्मूला है माइनस टू टाइम्स वाई। वाई क्या है, उस पहले स्टूडेंट का आउटपुट, दिस वन, ये थ्री आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली वाई हैट क्या है उस पहले स्टूडेंट के लिए, वाई हैट है एटीन जो यहाँ पे आया था, ठीक है। और ओ वन वन क्या है, ओ वन वन है जब हमने Forward Propagation किया होगा तो इस वाले नोड से जो आउटपुट आया होगा दैट इज ओ वन वन, ठीक है ना। तो Forward Propagation से हमें ओ वन वन भी मिल जाएगा। तो यू कैन सी कि तीनों नंबर्स मेरे पास हैं जो मुझे ये कैलकुलेट करने के लिए चाहिए, तो मैं झट से ये डेरिवेटिव कैलकुलेट कर दूंगा, ठीक है। तो अब बस हमें क्या करना है, इसी तरीके से बाकी के डेरिवेटिव्स को कैलकुलेट करना है। नेक्स्ट हम लोग कैलकुलेट करेंगे derivative of L with respect to W one one one, ये जो वेट है, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या निकालना चाह रहे हैं कि इस वेट में छोटा चेंज करने पे एल में कितना चेंज होगा, ठीक है। अगर आप फिर से वो हायरार्की डायग्राम बनाओ तो आपको समझ में आएगा कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ L depends on y hat, y hat depends on five things, ठीक है। Y hat depends on five things, ये दोनों वेट्स, ये वाला बायस और इसका आउटपुट और इसका आउटपुट, ठीक है। अब इसका जो आउटपुट है O one one, this depends on five things, और उनमें से एक चीज़ है ये वेट। तो फिर से एक इनडायरेक्ट आपका रिलेशनशिप है कि जब आप इसमें चेंज करोगे तो उससे ये चेंज होगा, उससे ये चेंज होगा और उससे ये चेंज होगा। तो आप इसको इस तरीके से लिखोगे, आप लिखोगे del L by del y hat, del y hat divided by del O one one, और del O one one will be this chain rule, ठीक है। सिमिलरली अगर मुझे इस वाले वेट का निकालना है, इस वाले वेट का, तो ये हो जाएगा del L del W one two one, ये किस पे होगा, सेम ही है सब कुछ। आप निकालोगे del L del Y hat del Y hat del O one one del O one one del W one two one. देख लो ये जो फर्स्ट वाला पार्ट है, इतना पार्ट, ये दोनों में सेम है, दिस मच इज कॉमन, ठीक है। अब अगर आप फिर से बायस की बात करो, ये वाला बायस, तो ये वाला आउटपुट बायस पे भी डिपेंड करता है, तो मैं फिर से यहाँ पे लिख दूंगा सेम चीज़, del B one one would be equal to, सब कुछ सेम होगा, पहला दो और फिर del O one one would be this. फिर से यू कैन सी ये वाला पार्ट कॉमन है, बस आखिरी वाले पार्ट में चेंजेस करने हैं, ठीक है। आई गेस यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। अब हम करेंगे इन दोनों वेट्स का और इस वाले बायस का, ठीक है। तो नोटिस करना, अब ये यहाँ पर आएगा, ये y hat also depends on इसका output which is O one two, और ये ओ वन टू भी डिपेंड करता है पांच चीज़ों पे, ठीक है। ये दोनों वेट्स, इसका बायस और ये दो इनपुट्स, ठीक है, जैसे यहाँ पर भी ये दो इनपुट्स थे, ओके। तो अब अगर आप फिर से लगाओ ये, तो ये हो जाएगा W L, uh, del L del Y hat, फिर डेल वाई हैट इस बार डिपेंड करेगा इस पे, डेल ओ वन टू, और del O one two will depend on this weight del W one one two, ठीक है। सिमिलरली आई कैन राइट इस वाले वेट के हिसाब से, पहले दो सेम रहेंगे और ये आखिरी वाला बस चेंज हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा डब्लू वन टू टू। और अब बस मुझे इस बायस का निकालना है, फिर से पहला दो सेम रहेगा, del L del Y hat del Y hat del O one two del O one two del B one two. और अगर आप नोटिस करो तो फिर से ये वाली जो चीज़ है ये कॉमन है। तो अगर आप इन छः के ऊपर फोकस करो तो आपको टोटली कितने डेरिवेटिव्स निकालने हैं आप देखो। आपको सबसे पहले निकालना है del L by del Y hat, ये सभी में है, इसमें भी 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 है और इसमें भी है। एंड गेस व्हाट, ये बाकियों में भी था, ये आप ऊपर निकाल चुके हो, ये देखो ये आप निकाल चुके हो, इसी का वैल्यू तो ये है, तो ये ऑलरेडी हमारा कैलकुलेट हो चुका है। आई कम डाउन, ये ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। सेकंड मुझे क्या निकालना है, ये वाला term del Y hat del O one one, ये हमने अभी तक नहीं निकाला है, ये हमें निकालना है। और इसके अलावा हमें ये तीन चीज़ें निकालनी है, ये वन, ये टू, ये थ्री, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आप नोटिस करो तो ये पहला वाला निकल चुका है, ये दूसरा वाला हमें निकालना है, del Y hat del O one one, ये हमें निकालना है। और उसके अलावा ये आखिरी वाला एक, दो और तीन निकालना है, ठीक है। तो ये निकालना बहुत सिंपल है। जैसे अगर आप नोटिस करो ये क्या होगा, मैं एक एक करके निकाल देता हूँ, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा आई नो, बट ठीक है चलो, आपके लिए भी प्रैक्टिस की चीज़ है। तो Y hat O one one पे कैसे डिपेंड कर रहा है, बहुत सिंपल है। आपका वाई हैट का फॉर्मूला क्या है, इसके आउटपुट का फॉर्मूला क्या है, ऊपर हमने लिख रखा था W two one one O one one plus W two two one O two one plus B two one. इसको जब आप ओ वन वन से डिफ्रेंशिएट करोगे तो बस ये टर्म है, इसका आंसर आएगा डब्लू टू वन वन, तो इसका आंसर है डब्लू टू वन वन, ठीक है। सिमिलरली जब आप ये टर्म के लिए निकालोगे, अ, यहाँ पे टू होगा, sorry, Y hat del O one two निकालोगे तो आप फिर से लिखोगे ओ वन टू, ये पूरा टर्म रिपीट हो जाएगा, O one one plus W two two one O two one plus B two one. और अब आप जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो सिर्फ इस टर्म में है तो इसका आंसर आ जाएगा डब्लू टू टू वन, इसका आंसर है डब्लू टू टू वन, ठीक है। अब बस हमें क्या करना है, एक एक करके ये टर्म निकालना है, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म, ठीक है। तो इनको भी जल्दी से निकाल लेते हैं, आ, उसके बाद आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। जैसे कि ये वाला टर्म होगा डेल, एक बार ये डायग्राम फिर से यहाँ पे बना लेते हैं, दिस इज़ द डायग्राम।
ठीक है, हमें नेक्स्ट निकालना है O one one with respect to ये, ठीक है। बेसिकली इसका जो आउटपुट है उसका इसके रिस्पेक्ट में चेंज निकालना है। तो ये तो बहुत सिंपल है। ओ वन वन कैसे कैलकुलेट होगा? ओ वन वन कैलकुलेट होगा I Q times W one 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 plus C G P A times ये वाला वेट, यहाँ से आई क्यू घुस रहा है, यहाँ से सी जी पी ए घुस रहा है, this weight is W one two one plus इसका खुद का बायस बी वन वन। इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो बस ये वाला टर्म है, आ, तो बाकी सब तो ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, और यहाँ पे बचेगा आई क्यू का value for the first student, जिस स्टूडेंट के लिए आप अपडेट कर रहे हो, इस स्टूडेंट का आई क्यू का वैल्यू। सो बेसिकली यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, आई क्यू के वैल्यू को मैं लिख सकता हूँ एक्स आई वन, आई मतलब आई एथ रो, और इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स आई टू, यहाँ पे भी आई का मतलब है रो, ठीक है। अगर आप पहले स्टूडेंट की बात कर रहे हो तो एक्स वन वन हो जाएगा, और अगर आप दूसरे स्टूडेंट की बात कर रहे हो तो एक्स टू वन हो जाएगा। इस तरीके से बढ़ेगा। तो मैं आई क्यू के बदले लिख देता हूँ एक्स आई वन। सिमिलरली जब आप अगला टर्म निकालोगे, ये क्या है इसके रिस्पेक्ट में, इसके रिस्पेक्ट में आपको भी पता है कि ये हो जाएगा simply X I two, C G P A का वैल्यू। और जो तीसरा था आपका bias term B one one, basically इसके बायस के रिस्पेक्ट में, sorry O one one with respect to B one one हो जाएगा वन, बिकॉज जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो वन आएगा, ठीक है। तो ये तीन टर्म्स हो गए। और जब आप, अब आप इन तीनों को भी जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे, देख लो एक बार, डब्ल्यू ओ वन टू, इसका आउटपुट पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। मैं निकालना चाह रहा हूँ कि वो इस वेट पे कितना डिपेंड कर रहा है, वन टू। ये क्या हो जाएगा, del of del W one one two, इसका आउटपुट पांच चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, I Q times W one one two plus C G P A times आपका ये वाला weight W one two two plus इसका खुद का बायस। तो यहाँ से फिर से आपको आई क्यू मिल जाएगा, जिसको आप एक्स आई वन बोलोगे। जब आप ओ वन टू को निकालोगे with respect to O तो इसका वैल्यू आ जाएगा X I two C G P A, और जब आप ये निकालोगे डेल बी वन टू तो ये आ जाएगा वन। ठीक है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, ये सारे के सारे डेरिवेटिव्स को आ, लिख सकता हूँ। What I will do is, थोड़ा सा मैं यहाँ पे इरेज कर दूँगा ये सारा टर्म, और नीचे से जो मैंने कैलकुलेशंस किए हैं उसको यहाँ पे फिल कर दूँगा। ठीक है, देखो जैसे कि अगर मुझे ये निकालना है तो ये क्या होगा, पहले वाले की वजह से होगा minus two times y minus y hat. फिर इस बीच वाले को हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था, आ, ये आया था डब्लू टू वन वन, और ये लास्ट वाले को हमने नीचे कैलकुलेट किया था, ये आया था एक्स आई वन। फिर ये आ जाएगा minus two times y minus y hat, और यहाँ पे भी डब्लू टू वन वन, यहाँ पे आ जाएगा एक्स आई टू, और ये वाला हो जाएगा minus two y minus y hat W two one one. ये रहे हमारे बाकी के तीन आंसर्स। ठीक है, सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, आ, यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं। मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, ये आंसर्स बस मैं याद रखूँगा कि ये था del of y hat with respect to O one two. तो अब आपका ये टर्म बन जाएगा minus two times y minus y hat, ये यहाँ पे निकला हुआ है W two two one times X I one, ये हो जाएगा minus two times y minus y hat W two two one X I two C G P A, और ये हो जाएगा minus two times y minus y hat W two two one times one. ये रहेगा इस आपका बाकी के डेरिवेटिव्स। हमने नाइन के नाइन डेरिवेटिव्स कैलकुलेट किए, और मैंने ऐसा जानबूझ के किया because I want you to find patterns, patterns आपको समझने हैं। ठीक है, ये रहे हमारे नाइन डेरिवेटिव्स, ये रहे हमारे नाइन डेरिवेटिव्स। ये रहा वन, ये रहा टू, ये रहा थ्री, ये रहा फोर, ये रहा फाइव, ये रहा सिक्स, ये है सेवन, एट और नाइन। अगर आप सबको एनालाइज भी करो ना तो आपको पता चल जाएगा कि इन सब का वैल्यू आपके पास है, इन सभी चीज़ों का वैल्यू आपके पास है। सो आप क्या कर सकते हो, बहुत easily you can go to your algorithm and you can apply these formulas बहुत ईजिली। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, हमने सारे डेरिवेटिव्स निकालना सीख लिया, अब हम वापस जाएंगे और एक बार फिर से ये पूरा के पूरे स्टेप्स को रिपीट करेंगे।
सो गाइस चलो हमने सारे डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करना सीख लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर से Backpropagation एल्गोरिदम को रिपीट करेंगे, ठीक है। So this is the data जिसमें चार स्टूडेंट्स हैं और ये मेरा न्यूरल नेटवर्क है जहाँ पे नाइन ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं। Backpropagation कैसे काम करेगा? सबसे पहले स्टेप ज़ीरो में आप क्या करोगे, सबसे पहले आप क्या करोगे, अपने वेट्स और बायसेस को एक वैल्यू देके इनिशियलाइज कर दोगे। कुछ लोग इसको रैंडमली वैल्यू देते हैं। हमने क्या किया है, हमने सारे वेट्स को वन दे दिया और सारे बायसेस को ज़ीरो दे दिया। सिंपल तरीका है इनिशियलाइज करने का, ठीक है। क्योंकि मैं आपको अगले वीडियो में सारा कैलकुलेशन करके दिखाने वाला हूँ तो मैंने ये तरीका यूज़ किया है, ठीक है। अब आप स्टेप वन में क्या करते हो, यू रन अ लूप, और लूप आप चलाते हो कितनी बार, जितने स्टूडेंट्स हैं आपके डेटा में, बेसिकली चार बार। अब आप लूप के अंदर क्या करोगे, हर बार एक एक स्टूडेंट को उठाओगे। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वन ए, यहाँ पे क्या करोगे, you will take one student and you will do forward propagation, और Forward Propagation से आप प्रिडिक्शन करोगे उसका सैलरी का एल पी ए, ठीक है। आपको एक नंबर मिलेगा, सो यहाँ पे एक प्रिडिक्शन आ जाएगा, मान लो अट्ठारह आया। अब आप क्या करोगे, अब आप क्या करोगे, उस प्रिडिक्शन को यूज करके लॉस कैलकुलेट करोगे। हमारे केस में M S E is the loss function, तो that would be y minus y hat का होल स्क्वायर, ठीक है। अब उस लॉस के बेसिस पे what you will do is you will adjust all the weights and biases, ठीक है। और ये एडजस्टमेंट जो होगा उसका फॉर्मूला क्या होगा, ये Gradient Descent लगेगा यहाँ पे, और फॉर्मूला होगा सारे के सारे वेट्स का जो नया वैल्यू होगा वो होगा पुराना वैल्यू जो कि वन और ज़ीरो था माइनस लर्निंग रेट आप कुछ एक चूज करके रखोगे, डेरिवेटिव ऑफ डब्ल्यू ओल्ड, और ये सारे डेरिवेटिव्स हमने कैलकुलेट करके रखे हैं, उनको हम यहाँ इक्वेशन में डाल देंगे। बेसिकली ये वाला स्टेप में आपको नाइन टाइम्स, ये स्टेप आपको नाइन टाइम्स करना है, one for each weight and bias, ठीक है। और ऐसा फिर आप, अ, जैसे ही करोगे तो आपको अपने वेट्स की नई वैल्यू मिल जाएंगी। फिर आप वापस यहाँ पे जाओगे अगले स्टूडेंट को उठाओगे, उसके लिए प्रिडिक्शन करोगे, उसके लिए लॉस कैलकुलेट करोगे, उसके लिए फिर से इस फॉर्मूले से इन वेट्स और बायसेस को चेंज करोगे, फिर अगले स्टूडेंट पे जाओगे, उसका एलपीए कैलकुलेट करोगे, फिर से लॉस कैलकुलेट करोगे और वेट को चेंज करोगे, ठीक है। फिर लास्ट स्टूडेंट आएगा, लास्ट स्टूडेंट के लिए प्रिडिक्शन, लॉस कैलकुलेशन और वेट एडजस्टमेंट। सो हर बार क्या हो रहा है, हर अगले स्टूडेंट के आने पर मेरे वेट्स चेंज हो रहे हैं और धीरे-धीरे सही होने की तरफ बढ़ेंगे। अब ये जो पूरा काम है, ये जो पूरा काम है, ये आप एक्चुअली मल्टीपल टाइम्स करोगे। सो आप क्या करोगे, अपने डेटा के ऊपर मल्टीपल राउंड्स में ये पूरा ऑपरेशन चलाओगे। मतलब इसके ऊपर आप यहाँ पर एक और लूप चलाओगे, ठीक है। अब ये लूप 100 बार हो सकता है या 1000 बार हो सकता है, बेसिकली जब तक कन्वर्जेंस नहीं आ जाता। कन्वर्जेंस का मतलब है जब तक आपका लॉस कंप्लीटली मिनिमाइज नहीं हो जाता तब तक आपको बाहर वाला लूप चलाना है। और जितनी बार आप ये बाहर वाला लूप चलाते हो इसी को बोला जाता है ईपॉक्स। बेसिकली आप अपने एल्गोरिदम को अपने डेटा के ऊपर मल्टीपल चांसेस दे रहे हो, ठीक है। फिर दूसरी बार जब चलेगा तो फिर से फर्स्ट स्टूडेंट का डेटा घुसेगा, फिर से सेकंड का डेटा घुसेगा, फिर से थर्ड का डेटा घुसेगा, फिर से लास्ट का डेटा घुसेगा, फिर से रिपीट होगा, ठीक है। सो यही होता है Backpropagation एल्गोरिदम। जब तक कन्वर्जेंस नहीं आता, कन्वर्जेंस का मतलब है लॉस मिनिमाइज नहीं हो जाता, मतलब यहाँ पे 8 था, जब तक इस बच्चे का Placement, अ, आंसर 8 के आसपास नहीं आता तब तक आप ये काम करते रहोगे। तो कई बार लोग 100 हज़ार बार करते हैं तो काम अपने आप हो जाता है, ठीक है। तो तब तक आपको ये अंदर वाली पूरी चीज़ को करते रहना है। इसी एल्गोरिदम को बोला जाता है Backpropagation, इसी को बोला जाता है Backpropagation, ठीक है। तो आई होप मैं आपको समझा पाया। अब हम लोग क्या करेंगे अगले वीडियो में कि एक प्रॉपर डेटा सेट लेंगे और उसके ऊपर प्रॉपर कैलकुलेशन करके आंसर निकालेंगे और फिर उसको एक कोड में कन्वर्ट करेंगे और देखेंगे कि कोड सच में हमारे लॉस को रिड्यूस कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। ये हमारा अगला वीडियो होगा, the how. So that was the video guys, Backpropagation part 1, the what, ठीक है। आई होप मैं आपको समझा पाया कि Backpropagation कैसे काम कर रहा है। बहुत सारी चीज़ें अभी भी बची हुई हैं और वो हम लोग अगले 2 वीडियोस में कवर करेंगे। अ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe, it matters, ठीक है। So that's it from my side, let's meet in the next video, bye.